पांचमा अध्याय भगवान के यश्कीर्टन की महिमा और देवर्शि नारद जी का पूर्वचरित्र सूत जी कहते हैं तदनंतर सुख पूर्वग बैठे हुए वीना पानी परम यशस्वी देवर्शि नारद ने मुस्कुरा कर अपने पास ही बैठे ब्रह्मर्श व्यास जी से कहा नारद जी ने प्रश्न किया महाभाग व्यास जी आपके शरीर एवं मन दोनों ही अपने कर्म एवं चिंतन से संतुष्ट है ना अवश्य ही आपकी जिग्यासा तो भली भादी पूर्ण हो गई है क्योंकि आपने जो या महाभारत की रचना की है वह बड़ी ही अद्भुत है वह धर्म आदी सभी पूरुषार्थों से परिपूर्ण है सनातन ब्रह्मतत्व को भी आपने खूब विचारा है और जान भी लिया है फिर भी प्रभु आप अक्रितार्थ पूरुष्ट के समान अपने विशय में शोक क्यों कर रहे है व्यास जी ने कहा आपने मेरे विश आपका ज्यान अगाध है आप साक्षात ब्रह्मा जी के मानस पुत्र है इसलिए मैं आपसे ही इसका कारण पूछता हूँ नारज जी आप समस्त गोपनीय रहस्यों को जानते हैं क्योंकि आपने उन पुरान पुरुष की उपासना की है जो प्रकृति पुरुष दोनों के स स्वामी है और असंग रहते हुए ही अपने संकल्प मात्र से गुणों के द्वारा संसार की स्थिति और प्रलय करते रहते हैं आप सूर्य की भाति तीनों लोकों में भ्रवन करते रहते हैं और योग बल से प्राण वायु के समान सब के भीतर रहकर अंतह करणों के साक्षी भी है योगा नुष्ठान और नियमों के द्वारा परब्रम्ह और शब्द ब्रम्ह दोनों की पूर्ण प्राप्ति कर लेने पर भी मुझमें जो बड़ी कमी है उसे आप कृपा करके बदलाईए नारज जी ने कहा व्यास जी आपने भगवान के निर्मल यश्का गान प्राय पर्थों का जैसा निरूपन किया है भगवान श्री कृष्ण की महिमा का वैसा निरूपन नहीं किया जिस वानी से चाहे वह रस भाव अलंकारादि से युप्त ही क्यों नहो जगत को पवित्र करने वाले भगवान श्री कृष्ण के यश्का कभी गान नहीं होता वह तो इसके विपरीत जिसमें सुन्दर रचना भी नहीं है और जो दूशित शब्दों से युक्त भी है परंतु जिसका प्रतेक श्लोक भगवान के सुयश सूचक नामों से युक्त है वह वानी लोगों के सारे पापों का नाश कर देती है क्योंकि सत्पुरुष ऐसी ही वानी का श्रमण गान और किर्टन किया करते हैं वह निर्मल ग्यान भी जो मोक्ष की प्राप्ति का साक्षात साधन है यदि भगवान की भक्ति से रहित हो तो उसकी उतनी शोभा नहीं होती फिर जो साधन और सिध्धी दोनों ही दशाओं में सदा ही अमंगल रूप है वह काम्य कर्म और जो भगवान को अरपण नहीं किया गया है ऐसा अहेतुक निश्काम कर्म भी कैसे सुशोबित हो सकता है महाभाग व्यास जी आपकी दृष्टी अमोग है आपकी कीर्थी पवित्र है आप सत्य परायन एवं दृढ़ व्रत हैं इसलिए अब आप संपूर्ण जीवों को बंधन से मुक्त करने के लिए समाधि के द्वारा अचिंत शक्ति भगवान की लिलाओं का स्मरण कीजिए अनेक नाम और रूपों के चक्कर में पढ़ जाता है उसकी बुद्धी भेदभाव से भर जाती है जैसे हवा के जखकोरों से डगमगाती हुई डोंगी को कहीं भी ठहरने का ठोर नहीं मिलता वैसे ही उसकी चंचल बुद्धी कहीं भी स्थिर नहीं हो पाती संसारी लोग सभाव से ही विशेओं में भसे हुए हैं धर्म के नाम पर आपने उन्हें निंदित सकाम कर्म करने की भी आज्या दे दी है यह बहुत ही उल्टी बात हुई क्योंकि मूर्ख लोग आपके वचनों से पूर्वोक्त निंदित कर्म को ही धर्म मान कर यही मुख्य धर्म है ऐसा निश्चे करके उसका निशेद करने वाले वचनों को ठीक नहीं मानते भगवान अनन्त हैं कोई विचारवान ज्यानी पुरुष ही संसार की ओर से निवृत होकर उनके स्वरूप भूत बर्मानंद का अनुभव कर सकता है अतह जो लोग पारमार्थिक बुद्धि से रहित हैं और गुणों के द्वारा नचाय जा रहे हैं उनके कल्यान के लिए ही आप भगवान की लिलाओं का सर्वसाधारण के हित की द्रिष्टि से वरणन कीजिए जो मनुष्य अपने धर्म का परित्याक करके भगवान के चरण कमलों का भजन सेवन करता है भजन परिपक्व हो जाने पर तो बात ही क्या है यदि इससे पूर्वही उसका भजन छूट जाए तो क्या कहीं भी उसका कोई अमंगल हो सकता है परन्तु जो भगवान का भजन नहीं करते और केवल स्वधर्म का पालन करते हैं उन्हें कौन सा लाब मिलता है वो धिमान मनुष्य को चाहिए कि वह उसी वस्तु की प्राप्ति के लिए ब्रैत्न करे जो तिनके से लेकर ब्रह्मा परियंत समस्त उची नीची योनियों में करमों के फल सुरूप आने जाने पर भी स्वयम प्राप्त नहीं होती संसार के विशे सुख्तों जैसे बिना चेश्टा के दुख मिलते हैं वैसे ही करम के फल रूप में अचिंत्य गति समय के फेर से सब को सरवत्र सुभाव से ही मिल जाते हैं व्यास जी जो भगवान शुरे कृष्ण के चरणार विंद का सेवक है वह भजन न करने वाले करमी मनुष्यों के समान दैवात कभी बुरा भाव हो जाने पर भी जन्म मृत्युमे संसार में नहीं आता वह भगवान के चरण कमलों के आलिंगन का समरण करके फिर उसे छोड़ना नहीं चाहता उसे रसका चसका जो लग चुका है जिनसे जगत की उत्पत्ती, इस्थिती और प्रलय होते हैं वे भगवान ही इस विश्व के रूप में भी हैं ऐसा होने पर भी वे इससे विलक्ष इस बात को आप स्वयम जानते हैं तथा पी मैंने आपको संकेत मातर कर दिया है व्यास जी आपकी द्रिष्टी अमोग है आप इस बात को जानिये के आप पुर्शुत्तम भगवान के कलावतार हैं आपने अजन्मा होकर भी जगत के कल्यान के लिए जन्म ग्रहन किया है इस द्वानों ने इस बात का निरूपन किया है कि मनुष्य की तपस्या, वेदाध्ययन, यज्ञानुष्ठान, स्वाध्याय, ज्यान और दान का एक मातर प्रेयोजन यही है कि पुन्यकीर्ति श्रीकृष्ण के गुणों और लिलाओं का वरणन किया जाए मुने, पिछले कल्प में, अपने पूर्व जीवन में, मैं वेदवादी ब्राम्भनों की एक दासी का लड़का था वे योगी वर्शा रितु में एक स्थान पर चातुर मास से कर रहे थे बच्पन में ही मैं उनकी सेवा में नियुक्त कर दिया गया था मैं यद्यपी बालग था, फिर भी किसी प्रकार की चंचलता नहीं करता था जितेंद्रिय था, खेल कूद से दूर रहता था, और आज्यानुसार उनकी सेवा करता था मैं बोलता भी बहुत कम था मेरे इस शील सुभाव को देखकर, समदर्शी मुनियों ने मुझ सेवक पर अत्यनता नुगरह किया उनकी अनुमती प्राप्त करके, बरतनों में लगा हुआ जूठन, मैं एक बार खालिया करता था इस से मेरे सारे पाप धुल गये इस प्रकार उनकी सेवा करते करते मेरा हुआ शुद्ध हो गया और वे लोग जैसा भजन पूजन करते थे उसी में मेरी भी रुची हो गई प्यारे व्यास जी, उस सत्संग में उन लीला गान परायन महात्माओं के अनुगरा से मैं प्रती दिन श्री कृष्ण की मनोहर कथाएं सुना करता शुद्धा पुर्वक एक एक पद श्रमन करते करते प्रियकीर्थी भगवान में मेरी रुची हो गई महामुने, जब भगवान में मेरी रुची हो गई, तब उन मनोहर कीर्थी प्रभु में मेरी बुद्धी भी निश्चल हो गई उस बुद्धी से मैं इस सम्पूर्ण सत्थ और असत रूप जगत को अपने परब्रह्म सुरूप आत्मा में माया से कल्पित देखने लगा इस प्रकार शरद और वर्षा, इन दो रितियों में तीनों समय उन महात्मा मुनियों ने श्री हरी के निर्मल यश का संकीर्थन किया और मैं प्रेम से प्रत्तेग बात सुनता रहा अब चित के रजोगुण और तमोगुण को नाश करने वाली भक्ति का मेरे हर्दे में प्रादुर्भाव हो गया मैं उनका बड़ा ही अनुरागी था, विनई था, उन लोगों की सेवा से मेरे पाप नश्ट हो चुके थे मेरे हर्दे में शद्धा थी, इंद्रियों में सैयम था, एवं शरीर, वाणी और मन से मैं उनका आज्ञाकारी था उन दीन वत्सल महात्माओं ने जाते समय कृपा करके मुझे उस गुहितम ज्यान का उपदेश किया, जिसका उपदेश स्वयम भगवान ने अपने श्री मुक से किया है उस उपदेश से ही जगत के निर्माता भगवान श्री कृष्ण की माया के प्रभाव को मैं जान सका जिसके जान लेने पर उनके परंपद की प्राप्ती हो जाती है सत्य संकल्प व्यास जी, पुर्षत्तम भगवान श्री कृष्ण के प्रती समस्त कर्मों को समर्पित कर देना ही संसार के तीनों तापों की एक मात्र रौशदी है यह बात मैंने आपको बतला दी प्राणियों को जिस पदार्थ के सेवन से जो रोग हो जाता है वही पदार्थ चिकित्सा विदी के अनुसार प्रयोग करने पर क्या उस रोग को दूर नहीं करता इसी प्रकार यद्यपी सभी कर्म मनुष्यों को जन्मम्रिक्त रूप संसार के चक्र में डालने वाले हैं तथा पी जब वे भगवान को समर्पित कर दिये जाते हैं तब उनका कर्म पनाही नष्ठ हो जाता है इस लोग में जो शास्त्र विहित कर्म भगवान की प्रसनता के लिए किये जाते हैं उनहीं से पराभक्ति युक्त ज्यान की प्राप्ति होती है उस भगवदर्थ कर्म के मार्ग में भगवान के आज्यानुसार आचरन करते हुए लोग बार बार भगवान श्री कृष्ण के गुण और नामों का कीर्तन दसास्मरण करते हैं प्रभो आप भगवान श्री वासुदेव को नमस्कार है हम आपका ध्यान करते हैं प्रद्युम्न अनिरुद्ध और संकर्षन को भी नमस्कार है इस प्रकार जो पुरुष चतुर व्यूह रूपी भगवन मूर्तियों के नाम द्वारा प्राकृत मूर्ति रहित अप्राकृ मंत्रमूर्ति भगवान यग्यपुरुष का पूजन करता है उसी का ज्यान पूर्ण एवम यथार्थ है ब्रह्मन जब मैंने भगवान की आज्यां का इस प्रकार पालन किया तब इस बात को जानकर भगवान श्री कृष्ण ने मुझे आत्म ज्यान अईश्वर्य और अप आपका ज्यान पूर्ण है आप भगवान की ही कीर्थिका उनकी प्रेममई लीला का वरणन कीजिए उसी से बड़े-बड़े ज्यानियों की भी जिग्यासा पूर्ण होती है जो लोग दुखों के द्वारा बार-बार रौन्दे जा रहे हैं उनके दुख की शान्ती इसी से हो सकती है और कोई उपाय नहीं है